नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। आंखों के दर्द से हम अक्सर परेशान होते रहते हैं और कभी समझ में नहीं आता है कि इसका सटीक कारण क्या है, इसलिए गलत दवाइयों के फेरे में भी पड़ जाते हैं। लेकिन आज के एपिसोड में हम आपको बताने वाले हैं कि आंखों में दर्द के क्या कारण हो सकते हैं और उसका सही उपचार क्या है। और ये सारी चीज़ें समझाने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं Dr. Sunil Kumar Singh, जो कि बिहार के सबसे जाने माने नेत्र रोग विशेषज्ञों में से एक हैं। सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। Doctor Saheb, आंखों में दर्द होना बहुत आम समस्या है, लेकिन इसका सटीक कारण लोग समझ नहीं पाते हैं, तो ऐसा क्यों होता है? आंखों में दर्द जो है उसका कारण क्या है?
देखिए, आंखों में दर्द होना एक वेग सिम्टम है, उसके कारण बहुत सारे हो सकते हैं। कुछ आंखों से संबंधित होगा, कुछ आंख से संबंधित नहीं भी हो सकता है। तो उसमें जानने की जरूरत है कि पेन आईबॉल या पेन हेडेक या हेडेक लेकर के पेशेंट आए तो क्या वर्कअप करना है। तो आंखों में अगर जाए तो आंखों में आप लोकली देख लिए कि कोई आंख में लाली नहीं है, पानी नहीं आता है, आंख में कुछ पड़ा हुआ नहीं है, तो कोई लोकल कारण नहीं हो सकता है। लेकिन आंखों में अगर आंखों में आप ये ले लें कि जो माइग्रेन की समस्या लोगों को होती है, तो माइग्रेन में सर भी दर्द करता है, साथ में आंख भी दर्द करता है। तो ये सुमोटो आंख की समस्या नहीं हुई, माइग्रेन कंट्रोल करना होगा, दर्द की गोली खानी पड़ेगी। आज के समय में लोग को सर्दी जुकाम ज़्यादा हो रहा है, सर्दी जुकाम होगा तो साइनसाइटिस होगा, वो आंख में भी दर्द करेगा और लोग आंख के इलाज करने के लिए जल्दी चल जाएंगे। मूलतः उसको सर्दी जुकाम रहता है। अगर हल्का बुखार, कोरोना का टाइम है, कोरोना में समझिए, कोरोना में आंख में भी दर्द हो सकता है, वो कोरोना के लक्षण भी हो सकते हैं, और आंख में लाली होना ये भी कोरोना के लक्षण हो सकते हैं। पेरी ऑर्बिटल पेन ये भी हो सकता है, साइनोसाइटिस के कारण हो सकते हैं। तो आंख में मेडिकल कॉजेज बहुत सारे हैं जिससे आंखों में दर्द होता है, तो वो नॉलेज भी रखना चाहिए कि कब फिजिशियन को भेजना है और कब हमें क्या करनी है। और इसके बाद आंख में भी लोकली हमने कहा लोकली देखना दर्द होने का आप प्रेशर नापेंगे। कभी कभी एंगल क्लोजर ग्लोकोमा, इसमें अचानक प्रेशर बढ़ जाता है आई का, तो एंगल क्लोजर ग्लोकोमा में आई का प्रेशर बढ़ेगा तो आंखों में दर्द होगा, तो आपको प्रेशर लोअरिंग एजेंट देने होंगे टेम्पोरेली दवा से। उसके बाद अगर जरूरत हो तो ऑपरेशन करें या जो करें, तो एंगल क्लोजर ग्लोकोमा के आप काम करें, लेजर पीआई करें, उसके कारण हो सकता है आंखों में दर्द। आंखों में दर्द का जो हमने कहा कि भाई यूवाइटिस के कारण हो सकता है आंखों में दर्द, तो लोकल कॉजेज को कथी करें। और ऐसे ये वेग सिम्टम में अगर आंखों में दर्द होता हो तो आप विजुअल फील्ड टेस्ट करा लें। कभी कभी ब्रेन के व्याधि से भी आंखों में दर्द होता है और हम विजुअल फील्ड टेस्ट अगर आंख का कराएंगे तो ब्रेन की बहुत सारी पिट्यूटरी ट्यूमर वगैरह होगी तो व्याधि निकल के सामने आएगी। तो आंख के दर्द का अगर मरीज लेके आवे तो आपके दिमाग को खुला रखना है कि न्यूरोलॉजिकल कॉज है, कि फिजिकल फिजिकल के कॉज के कारण है, कि लोकली कुछ कॉज है, कि प्रेशर बढ़ा हुआ है। तो इस तरह से आप पूरी चीज़ अगर जानते रहेंगे तो आंखों में दर्द का उपचार कर सकेंगे। वैसे अभी के ठंड के मौसम में लोग अंदर में रहते हैं, घर के अंदर आउटडोर एक्टिविटी कम होता है, ज़्यादा सोशल मीडिया पर रहते हैं, उससे भी आंखों में दर्द होता है। तो दर्द के कारण को देख लें और दर्द अगर ज़्यादा फ्रीक्वेंट हो तो नेत्र चिकित्सक से मिलकर आंख की भी जांच करा लें कि ये दर्द आंख का है, कि ये दर्द कोई फिजिशियन का दर्द है या कौन सा दर्द है, इसको देखना पड़ता है। और आंखें को दर्द को हल्के में ना लें। अगर आंख में दर्द अगर इस मौसम में होता है तो आप निश्चित देख लें, लेकिन सबसे आंख के ख्याल से जो है आप दर्द होता है मान लीजिए तो प्रेशर ज़्यादा बढ़ जाता है, ग्लोकोमा का दर्द होता है, तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखनी है।
Doctor Saheb, आंख के दर्द को लेकर लोग फर्स्ट रिएक्शन ये नहीं होता है कि डॉक्टर के पास जाते हैं, घर में ही बहुत तरीके के इलाज करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे में मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आंख के दर्द के लिए घरेलू उपचार क्या-क्या कारगर साबित हो सकते हैं?
देखिए, अगर आपका बिहेवियर रिलेटेड है, स्ट्रेस टेंशन से है तो आप आराम करें। लॉन्ग टर्म अगर होता है और डॉक्टर ने कह दिया कि आंख में उतनी बड़ी समस्या नहीं है तो आप परहेज और प्राणायाम करें। प्राणायाम से मेडिटेशन डिस्ट्रेस रहते हैं तो वो दर्द होता है। लेकिन अगर लोकल प्रॉब्लम है तो आप प्रेशर की जांच करा लें। आप बुजुर्गों में, बुजुर्ग तकलीफ बताते नहीं हैं, उनका मोतियाबिंद पक करके फट जाता है, लेंस इंड्यूस्ड ग्लोकोमा कहते हैं, प्रेशर बढ़ जाता है, उसमें भी उनको आंखों में दर्द होता है। तो आपको कारण जानना जरूरी है कि भाई किन किन कारणों से आंखों में दर्द होता है, ताकि अगर आप नेत्र चिकित्सक के पास जाएं तो अमुक अमुक कारणों का इलाज करा लें, और जो नेत्र चिकित्सक का कारण ना हो तो न्यूरोफिजिशियन से और अनफिजिशियन से भी, भी मिल सकते हैं आप।
जी। उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb ने जो बातें समझाई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। इसी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके क्या सवाल हैं। धन्यवाद।